BigScreen में आपका स्वागत है। बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन से जुड़े कई किस्से हैं। उनके संघर्ष, मेहनत, शादी, love affairs पर काफ़ी कुछ लिखा जा चुका है, लेकिन काफ़ी कम लोग अमिताभ बच्चन के इस राज से रूबरू हैं, जिसके बारे में आज हम आपको अपनी इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। दरअसल ज़्यादातर लोगों को पता है कि अमिताभ बच्चन को पहले जया बच्चन से प्यार हुआ था। इसके बाद जया को उनसे, इसके बाद दोनों ने जल्द ही शादी कर ली। इसके बाद अमिताभ की ज़िंदगी में रेखा आई। दोनों की जोड़ी पर्दे पर खूब पसंद की गई। साथ में काम करते करते रेखा को अमिताभ से प्यार हो गया। हालांकि इस बात को लेकर कभी कोई बयान नहीं दिया, लेकिन रेखा अक्सर अमिताभ के प्रति अपने प्यार जाहिर करती नजर आई हैं। लेकिन उस समय की तो छोड़िए, आज भी रेखा और अमिताभ से जुड़े किस्से आम हैं। आज भले ही अमिताभ और जया की जोड़ी सिर्फ बॉलीवुड नहीं बल्कि हर किसी के लिए एक मिसाल है, लेकिन कभी दोनों की शादी रेखा की वजह से टूटने के कगार पर आ गई थी। हालांकि जया और अमिताभ ने अपने रिश्ते पर किसी तरह की आंच नहीं आने दी। इसका ही नतीजा है कि आज भी दोनों साथ हैं। लेकिन क्या आपको पता है, रेखा और जया से पहले भी एक महिला थी जो अमिताभ बच्चन का दिल चुरा के ले गई थी। इस महिला के बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। असल में ये बात उस समय की है जब अमिताभ बच्चन कलकत्ता में अपनी पहली नौकरी किया करते थे। उसी कंपनी में काम करने वाली एक महाराष्ट्रियन लड़की के अमिताभ बच्चन के दिल के तार छिड़े थे। एक न्यूज़ पोर्टल पर छपी खबरों के अनुसार इस बात का खुलासा उस समय उनके साथ काम करने वाले उनके दोस्त दिनेश कुमार ने किया था। दिनेश ने बताया था कि उस समय अमिताभ उस लड़की के प्यार में इस कदर पागल थे कि उनसे शादी करना चाहते थे। अमिताभ बच्चन उस लड़की से शादी भी करना चाहते थे, लेकिन बात नहीं बन पाई और दोनों अलग हो गए। उसके बाद उस लड़की ने किसी दूसरे व्यक्ति से शादी कर ली और अमिताभ बच्चन मुंबई आ गए। यहाँ आने के बाद उन्हें जया और रेखा मिली। तो इस तरह अमिताभ बच्चन का पहला प्यार जया नहीं, वो महाराष्ट्रियन लड़की थी, जिसके बारे में काफ़ी कम लोगों को जानकारी है। तो गाइस, क्या कहना है आपको अमिताभ जी के इस किस्से के लिए, प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और देखते रहिए BigScreen.